प्रक्टर्स के बारे में और जानते हैं, क्या फेक्टर्स होते हैं, क्या सरस्रमिकाएं होती हैं, क्या उनके उभेनिस संख्याएं होती हैं और किस प्रकार हम फेक्टर्स को बनाते हैं, और इससे बेस हम अभ्यास प्रशनों को भी पिछली कक्षाओं में कर चुकी थे, आईए कुछ अभ्यास प्रशनों को इस कक्षा में करते हैं अब देखे, question number आपको दिया गया है, 3 निम लिखित विभाजन कीजिए, अब देखे, first क्या है आपका, 10x-25, divide 5 फिर second question आपको क्या है, 10x-25, divide 2x-5, फिर third क्या है आपका, 10y, 6y plus 21, divide 5, 2y plus 7 फिर्थ क्या है आपका, 9x-square, y-square, और 3z-24, divide 27xy, z-8, और फिर्थ क्या है आपका, 96abc, 3a-12, 5b-30, divide 144, a-4, और b-6 यह बात आपको समझ में आ गई, अब first question देखे, 10x-25, divide 5, क्या है आपका, 10x-25, divide 5, अब देखे, 5, 2x-5, divide 5, अब देखे, 2x-5, यह बात आपको समझ में आई, आप second देखे, 10x-25, divide करेंगे आप, 2x-5, तो क्या आगे आपका, यह बात देखे, 5, common ले लेंगे, 2x-5, divide 2x-5, तो क्या आगे आपका, यह बात पूरा कड़ गया, और यह आगे आपका, 5 answer, इस प्रकार यहां पे, अब यहां हम देखेंगे third question, 10y, 6y, plus 21, divide 5, 2y, plus 7, और यह क्या आगे आपका, 10y, 6y, plus 21, 5, 2y, plus 7, और 2, into 5, into y, into 3, 2y, plus 7, upon 5, 2y, plus 7, क्या आगे आपका, 2, into y, into 3, तो क्या आगे आपका, 6y, यह बात आपको अच्छे से clear होई, third question किस प्रकार हमने किया है, अब देखें next आगे, question number आपका आता है, 9x2, into y2, 3z, minus 24, divide 27xy, z, minus 8, तो हम क्या लिखेंगे इसको, 9x2, y2, 3z, minus 24, divide 27xy, z, minus 8, यह बात आपको समझ में आई, अब हमने क्या किया, 7 upon 27, into xy, xy हमने यहां ले लिया, एकी दो बार आपको दिया गया है, और यहां पर 3x, minus 8 ले लिया, इसका कोमल ले लिया हमने, और यह xy यहां से भार ले लिया, और यह क्या आगे आपका, z, minus 8, अब क्या आगे आपका, xy यहां पर आगे, अब देखें, फिफ्ट आपका, 96, a, b, c, 3, a, minus 12, 5, b, minus 30, divide 144, a, minus 4, b, minus 6, यह बात आपको अच्छे से, clear हो गई, देखें, आपको यहां पर दिया भावा भी है, और यह क्योशन यहां पर किया है हमने, अब देखें, 12, into 4, into 2, a, b, c, into 3, a, minus 4, 5, b, minus 6, और यह क्या आगे आपका, 12, into 4, into 3, a, minus 4, b, minus 6, तो आपका क्या आगे है निकलकर, 10, a, b, c, यह बात आपको अच्छे समझ मैं, क्या आपका किस प्रकारी कोश्चन आपने किया है, अब next देखते हैं, अब देखें, कोश्चन नमबर दिया गया है, 4, कोश्चन नमबर दिया गया है, 4, निर्देशा नुसार भाग दीजिए, क्या आएगा नमबर 1, 5, 2x प्लस 1, 3x प्लस 5, डिवाइट 2x प्लस 1, सेकेंड क्या है आपका, 26xy, x प्लस y, y-4, डिवाइट करेंगे 13xy-4 से, अब देखें, थार्ड वाला आपका क्या है, 52, PQR, P, प्लस Q, Q, प्लस R, और R, प्लस P, को डिवाइट करेंगे, 104, PQ, Q, प्लस R, और R, प्लस P, 3, फिर आपका आएगा, 4, 20, y-4, y-square, प्लस 5y-3, को डिवाइट करेंगे, 3, y-4 से, और 5 के आगे, आपका, x, x-1, x-2, x-3, को डिवाइट करेंगे, x, x-1 से, यह बात आपको अच्छे समझ में आगई, आप देखें, फस्ट आपको दिया गिया है, 5, 2, x-1, 3, x-5, को डिवाइट करेंगे, 2, x-1 से, यहां आप लिख देंगे, तो हमारा 2, x-1 से, 2, x-1 गया, तो हमारा क्या बसता है, 5, 3, x-5, यह बात अच्छे से आपको clear होगी, अब second देखें क्या है, 26, x, y, फिर आता है, x-5, y-4, और को डिवाइट करेंगे, 13, x से, तो y-4, तो क्या आपका, 26, x, y, x-5, y-4, को डिवाइट करेंगे, किसे, 13, x, y-4, फिर क्या आपका, 13, into 2, into, x, y, x-5, y-4, को डिवाइट करेंगे, किसे, 13x y-4 2y x plus 5 यह बात आपको समझ में आई आगे देखिए कि आपका किस प्रकारी कोशन आया है और आपने कैसे इसको किया है थर्ड देखिए अब देखिए आपका क्या आएगा 52 p qr p plus q q plus r r plus p को डिवाइट करेंगे 104 p q से फिर p q r r plus p फिर क्या आएगा आपका 52 p q r p plus q q plus r और r plus p लेंगे फिर आपका आएगा 104 को डिवाइट करेंगे q q plus r और r plus p आपका q plus r देखिए कहाँ पर है यहां से यह कड़िया r plus p से r plus p कड़िया आपका क्या बचेगा 52 p q r और क्या आगया 52 into 2 लिख सकते हैं 104 को into p q और आपका क्या आजाएगा यह पारे सारी संक्या हम दुबारे लिख लेंगे p plus q q plus r और r plus p फिर आपका क्या आजाएगा यहां पर q plus r r plus p क्या आगया आपका 1 upon 2 r p plus q यह बात आपको समझ में आ गई आप 4 देखिए 20 y plus 4 y square plus 5 y plus 3 को डिवाइड करेंगे 5 से और y plus 4 20 y plus 4 y square 5 y plus 3 और 5 y plus 4 फिर क्या आजाएगा आपका 4 y square plus 5 y plus 3 और 5 में क्या है आपका x x plus 1 x x plus 2 x plus 3 को हम डिवाइड करेंगे किस से x x plus 1 से तो आपने x plus 1 से इसको डिवाइड किया x से x किया है हमारा तो हमारा क्या आंसर बसता है x plus 2 और x plus 3 यह बात आपको अच्छे समझ में आई अब next देखते है question number आपको दिया गया है 5 वे अंजग के गुड़ अंखंड कीजिए तता निर्देशा अनुसार गया भाग दीजिए अब देखे number 1 क्या है y square 7y plus 10 divide y plus 5 second क्या है m square minus 14m minus 32 को divide करेंगे m plus 2 से फिर आपका आता है third 5p square 25p plus 20 को divide करेंगे p minus 1 से अब fourth क्या आता है आपका 4yz z square plus 6z minus 16 को divide करेंगे 2y y plus z फिर आता है आपका fifth 5pq p square minus q square और divide करेंगे 2p p plus q से फिर आता है आपका 12xy 9x square minus 16y square को divide करेंगे 4xy 3x plus 4y और का आपका 39y q 50 square minus 98 को divide करेंगे 26y square आपका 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 प्लस 7 तो 1 का क्या आपका y square plus 7y plus 10 को divide करेंगे y plus 5 से y square plus 7y plus 10 divide by y plus 5 फिर आपका क्या आता है y square plus 2 plus 5 y plus 2 into 5 और divide में क्या आएगा y plus 5 फिर आपका क्या आएगा y square plus 2y plus 5y plus 2 into 5 और divide में आपका आजाएगा y plus 5 इस प्रकार हमारा क्या बन गया यह y plus 2 और y plus 5 को divide कर देंगे किससे y plus 5 से y plus 5 से y plus 5 गया हमारा y plus 2 इसका answer होता है यह बात आपकी clear होगे अब देखें question number आपको दिया गया है second m square minus 14 m plus 32 को divide करेंगे m plus 2 से m square minus 14 m plus 32 और m plus 2 को divide करेंगे m square plus minus 16 plus 2 m plus minus 16 into 2 m plus 2 यह बात आपको समझे नहीं अब m minus 16 m plus 2 और m plus 2 तो क्या आगया x square plus a plus b x plus ab is equal to x plus a और x plus b यह बात आपको clear tea समझ में आई और आपका क्या वस्ता है आपर m plus 2 अब देखें third वाला क्या है 5p square minus 25 p plus 20 को divide करेंगे p minus 1 से और divide करेंगे क्या आगया आपका 5p square minus 25 p plus 20 और p minus 1 तो 5p square minus 20 p minus 5p plus 20 और divide p minus 1 फिर आपका क्या आता है 5p p minus 4 minus 5 और p minus 4 divide और p minus 1 यह समझ में आपको 5p minus 5 p minus 4 और p minus 1 तो आपका क्या आया p is 1 p minus 4 p minus 1 तो क्या आगया आपका 5 p minus 4 यह बात आपकी क्या होती है यहाँ पर clear होती है यह बात आपको समझ में आई अब देखिए question number आपको 4 दिया गया है 4 yz z square plus 6 z minus 16 divide 2 y yz plus 8 फिर आगया आपका 4 yz z square plus 6y minus 16 2 y z plus 8 4 yz z square plus 8 minus 2 z plus 8 into 2 फिर 2 y z plus 8 फिर आपका आएगा 4 yz और यह हमने पूरा कर दिया हमारा आगया x square x plus y यह हमने formula लगा है x a b is equal to x plus a और x plus b आपका इस प्रकार से बन जाता है तो आपका क्या आगया 2 z z minus 2 फिर आता है 5th point 5 pb p square minus q square divide p q p plus q और यह आपका इस प्रकार यहाँ पर आगया और आपने क्या लिखा 5 p q p minus q और आपका divide में आगया क्या और यह लिख देंगे p plus q divide में 2p p plus q तो क्या आगया आपका 5 upon 2 q 3 minus q यह बात आपकी क्या हुए clear होती है यहां से तो आपका इस question आता है पूरे को हमने उसी प्रकार divide किया है और इसमें हमने फॉर्मूला लगा दिया भई वाला तो हमारा आगया 3 3 x minus 4 y यह फॉर्थ point में हमने जो question करा उसको divide कर दिया और इसमें पर हमने वही फॉर्मूला का use किया है तो हमने क्या किया 39y into 2 5y minus 7 और इसको divide कर दिया तो हमारा बस्ता है 3y 5y minus 7 यह बात आपकी clear होती है तो आज आपने क्या सीखा तो हम किस प्रकार अपने questions को कर सकते हैं factors को कर सकते हैं factors को हम कैसे खोल सकते हैं और उन पर हम कैसे चर और चर राश्यों का प्रियोप करके उनकों की साहिता से उन questions को solve कर सकते हैं और जित्ती भी problem solving question होते हैं हमको भी असानी से solve कर सकते हैं आगे का हम next question में करेंगे आज के लिए thank you